Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे बच्चों, आज इस वीडियो में मैं आपको दो स्टेट के registration के बारे में बताऊंगा। सबसे पहले हम तमिलनाडु के mbbs bds admission के बारे में बात करेंगे। उसके बारे में, उसके बाद में राजस्थान स्टेट के आरपीवीटी यानी कि वेटनरी registration के बारे में हम बात करेंगे। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं तमिलनाडु स्टेट के mbbs bds admission के बारे में। तो तमिलनाडु एक ओपन स्टेट है। यहाँ के private medical college में अदर स्टेट के कैंडिडेट admission ले सकते हैं। यहाँ दो प्रकार की कॉलेज हैं, एक माइनॉरिटी कॉलेज है और एक नॉन माइनॉरिटी कॉलेज है। तो माइनॉरिटी कॉलेज में 50-50% का कोटा होता है, यानी 50% government seat होती है और 50% उसमें मैनेजमेंट seat होते हैं। लेकिन जो नॉन माइनॉरिटी कॉलेज हैं उनमें 65% government सीटें होती हैं और 35% मैनेजमेंट सीटें होती हैं इसमें। तो इसमें अदर स्टेट कैंडिडेट भी अप्लाई कर सकते हैं मैनेजमेंट seat पर। तो सबसे पहले हम इसकी वेबसाइट के बारे में बात कर लेते हैं। तो T N health dot T N dot G O V dot in website है इसकी। जैसे ही इसकी वेबसाइट पर हम विजिट करेंगे, यहाँ ऑनलाइन नोटिफिकेशंस लिखे हुए हैं। इसमें प्रोस्पेक्ट चेक करने के लिए यहाँ मैनेजमेंट का प्रोस्पेक्ट अलग दे रखा है और government कोटा का प्रोस्पेक्ट अलग दे रखा है। तो आप जिसके लिए अप्लाई करना चाहते हैं, government कोटा के लिए तमिलनाडु स्टेट के कैंडिडेट ही एलिजिबल हैं। अगर आप अदर स्टेट से हैं तो मैनेजमेंट कोटा के लिए एलिजिबल हैं। तो मैनेजमेंट का एक बार हम प्रोस्पेक्ट ओपन करके देख लेते हैं। तो इसकी जो fees है वन थाउजेंड रुपीज़ है, ये ऑनलाइन ही डिपॉजिट होती है। तो इसके registration स्टार्ट हो गए थे 19 दिसंबर 21 से और लास्ट डेट अप्लाई करने की 7 जनवरी 22 शाम 5 बजे तक है। ये फॉर्म ऑनलाइन ही अप्लाई होगा और इसकी fees वन थाउजेंड रुपीज़ भी ऑनलाइन डिपॉजिट होगी। तो इसमें बाकी कंडीशन अगर हम देखें इसमें, तो इसका जो प्रोसीजर है वो first round, second round, mop up round, तीन राउंड की counseling करवाई जाती है और ये तीनों राउंड की counseling इसकी ऑफलाइन ही होती है। यानी कि first round की counseling भी ऑफलाइन होती है, second राउंड की counseling भी ऑफलाइन होती है, mop up round की counseling भी ऑफलाइन होती है। इसका सिलेक्शन प्रोसीजर ऐसा है कि जैसे ही आप इसका फॉर्म अप्लाई कर देंगे, अप्लाई करने के बाद में एक मेरिट लिस्ट जारी की जाएगी तमिलनाडु counseling अथॉरिटी द्वारा। वो जारी करने के बाद में इसमें एक शेड्यूल दिया जाएगा। उस शेड्यूल के अकॉर्डिंग आपको वहां प्रेजेंट रहना होगा। counseling अथॉरिटी के समक्ष आपको प्रेजेंट रह के वहां seat अलॉट होती है। तो ऑफलाइन अलॉटमेंट होता है इसका तीनों राउंड्स का। ये इसका प्रोसीजर है सिलेक्शन का।
इसके बाद में डॉक्यूमेंट्स कौन-कौन से हैं ये इसमें लिखे हुए हैं, कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स ऑनलाइन एप्लीकेशन के टाइम में आपको सबमिट करने हैं। बाकी first round, second round और third round counselling, mop up round counselling की यहाँ कंडीशन भी लिखी गई है कि किस प्रकार से आप एलिजिबल रह सकते हैं। दूसरी बात यह है कि इसके अंदर अगर आप first round में अप्लाई कर देते हैं, first round में आप प्रेजेंट नहीं होते हैं तो बाकी के राउंड के लिए एलिजिबल नहीं होते हैं। इस प्रकार की भी इसमें कंडीशनें होती हैं। second राउंड में आप, second राउंड की भी यही कंडीशन है। और first round में seat ले लेते हैं, कॉलेज में ज्वाइन नहीं करते हैं तो फिर नेक्स्ट राउंड के लिए एलिजिबल नहीं रहते हैं। ऐसी इसमें कंडीशनें हैं first round और second राउंड और mop up राउंड में। इसके बाद में हम ट्यूशन fees की बात करें तो इसमें जो ट्यूशन fees है अदर एक्सपेंस लगा के, यानी कि मेस और हॉस्टल को छोड़ करके बाकी जो इसकी fees है वो साढ़े बारह लाख रुपए पर ईयर है। ये ट्वेंटी ट्वेंटी में भी यही fees थी और ट्वेंटी वन में अभी अगर इसमें जो फिक्सेशन कमेटी है, fees फिक्सेशन कमेटी इसको रिवाइज्ड करती है तो वो रिवाइज्ड fees इस पर लागू होगी, लेकिन अभी तक ये साढ़े बारह लाख रुपए है। तो इसमें जो फिक्सेशन कमेटी है ट्वेंटी वन के लिए fees रिवाइज्ड भी कर सकती है। तो आप इसकी वेबसाइट पर प्रॉपर वॉच करते रहें। ये ट्वेंटी ये ट्वेंटी ट्वेंटी वन के लिए इसमें fees है mbbs की, लेकिन जो fees इसमें दी रखी है bds की वो ट्वेंटी वन ट्वेंटी टू के लिए फिक्स हो रखी है। इसमें आप ये देख सकते हैं ट्वेंटी वन और ट्वेंटी टू के लिए bds की fees इसमें देख सकते हैं। इसमें इसके बाद में हम आगे बात करें कि ये जो आपको application form है ये ऑनलाइन फिल करने के बाद इसकी एक हार्ड कॉपी आपको सबमिट करनी होगी। वो टेंथ जनवरी ट्वेंटी टू तक इसमें जो चेन्नई में इनका ऑफिस है उनको ये सबमिट करनी होगी। ये मैं यहाँ आपको एड्रेस बता देता हूँ, सिलेक्शन कमेटी को आपको सबमिट करनी होगी। यहाँ पर इसमें the secretary selection committee directorate of medical education, ये चेन्नई को आपको भेजना है ये। अब इसमें अप्लाई कैसे करना है, तो अप्लाई के लिए ये जो मैंने आपको वेबसाइट बताई थी इस वेबसाइट पर आपको विजिट करना है। उसके बाद में यहाँ click here apply for admission, इसमें तीन लिंक दे रखे हैं, किसी एक लिंक पर क्लिक करके आप यहाँ आपने पहले अप्लाई कर रखा है तो लॉगिन कर सकते हैं, अदरवाइज न्यू registration पर क्लिक करके नया registration करके फिर सिंपल से स्टेप्स हैं इसमें, वो स्टेप्स क्लियर करके आप इसमें fees डिपॉजिट कर सकते हैं और आपका फॉर्म कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद में हार्ड कॉपी बाई पोस्ट आपको भेजनी है।
इसके बाद में अगर बात करें हम उसके बाद राजस्थान स्टेट की बात करते हैं तो राजस्थान स्टेट में वेटनरी के लिए admission स्टार्ट हो चुके हैं, counseling का शेड्यूल आ चुका है, इसमें registration का शेड्यूल आ चुका है। तो इसमें राजस्थान स्टेट में वेटनरी के लिए आरपी आरपीवीटी एग्जाम अलग से लगता है। जिन्होंने आरपीवीटी का एग्ज़ाम दिया है उनका स्कोर आ गया है तो वो इसमें counseling के लिए एलिजिबल हैं राजस्थान स्टेट के, जिन्होंने आरपीवीटी का एग्ज़ाम दिया है। तो इसमें इसकी counseling के लिए, registration के लिए आरपीवीटी की वेबसाइट पर हम जाएंगे। इसमें जो इसकी वेबसाइट है वो है Raj U vas dot O R G. इस पर जैसे ही विजिट करेंगे तो हमारे को वहाँ पर नोटिफिकेशन मिलेगा। तो नोटिफिकेशन में देखते हैं ये 16 दिसंबर 21 से इसके registration स्टार्ट हो चुके हैं और लास्ट डेट 31 दिसंबर 21 तक इसके आप registration कर सकते हैं। इसमें जो इसमें registration की जो ऑनलाइन registration है वो वन थाउजेंड रुपीज़ है, जो नेट बैंकिंग, डेबिट कार्ड वगैरह से आपको डिपॉजिट करना है। इसके बाद में इसमें seat मैट्रिक्स हम देखें तो इसमें दो प्रकार की सीटें हैं government कॉलेज में। government कॉलेज में एक रेगुलर seat है और एक पेमेंट seat है। इसके बाद में private कॉलेजेज में पेमेंट seat होती है। तो इसमें जो रेगुलर seat हैं वो देखें हम तो इनकी जो रेगुलर seat है वो 28, 28, 28 तीन कॉलेजों में रेगुलर seat हैं, 28, 28, 28, जयपुर, उदयपुर और बीकानेर में तीनों में। और जो पेमेंट seat है वो 40 40 पेमेंट seat है और उन 40 40 पेमेंट seat का तीन लाख रुपए fees है इसमें। इसके बाद में आगे हम बात करते हैं private कॉलेजेस की, तो इसमें private कॉलेज में 28 सीट्स पेमेंट सीट्स हैं। इसके बाद में 40 seat डूंगरपुर की जो वेटनरी कॉलेज है, एमबी कॉलेज, उसमें है। एक बार हम इसमें कॉलेज वाइज fees स्ट्रक्चर देख लेते हैं। तो इसमें जब fees स्ट्रक्चर की बात करें तो जो रेगुलर seat है उनकी जनरल कैटेगरी बॉयज़ के लिए अठारह हज़ार रुपये पर ईयर है, फर्स्ट से थर्ड प्रोफेशनल में, फोर्थ प्रोफेशनल में छत्तीस हज़ार है दो इंस्टॉलमेंट में। इसके बाद में जो बॉयज़ और गर्ल्स जनरल के अलावा कैटेगरी के हैं उनकी फर्स्ट से थर्ड के प्रोफेशनल की जो fees है वो सेवन थाउजेंड पर ईयर है, फोर्थ की fourteen thousand per year two instalment में है। तो ये तो हो गई रेगुलर seat की fees. पेमेंट seat की fees तीन लाख रुपए है। इसके बाद में छः लाख रुपए है फोर्थ प्रोफेशनल में सभी कैटेगरी के लिए। इसके बाद में private सेक्टर की कॉलेज की बात करें तो अरावली जो सीकर में है उसकी जो ट्यूशन fees है पाँच लाख पचास हज़ार है।
इसके अलावा पचास हज़ार कासन मनी है, हॉस्टल सत्तर हज़ार रुपये नॉन एसी है डबल, और इसके बाद में एक लाख दस हज़ार है वो एसी है, इसमें डबल सीटर है ये। इसके बाद में अगर महात्मा ज्योतिबा फुले चौमू जयपुर की बात करें तो ट्यूशन fees उसकी पाँच लाख पचास हज़ार है, कसन मनी पचास हज़ार है, पिछहत्तर हज़ार रुपये और एक लाख दस हज़ार हॉस्टल है। दोनों में से आप चूज कर सकते हैं। अपोलो की बात करें तो ट्यूशन fees पाँच लाख पचास हज़ार है, एम बी डूंगरपुर की पाँच लाख पचास हज़ार है। पाँच हज़ार रुपये इसमें registration fees है जो admission के टाइम पर देनी है। अभी अप्लाई करने के लिए आपको click here to register R P V T twenty one counselling पर क्लिक करना है। यहाँ आपकी यूज़र आईडी और पासवर्ड जो आपने पहले फिल कर रखे हैं, मतलब कि जो आपने पहले क्रिएट कर रखे हैं ऑनलाइन application form फिल करते समय, वो आपने यूज़र आईडी पासवर्ड देना है, लॉगिन करना है। उसके बाद में आप सिंपल से फॉर्म फिल करके उसके बाद में आप fees डिपॉजिट करके उसका प्रिंट ले सकते हैं। counseling का शेड्यूल बाद में आ जाएगा, इसका first round, second राउंड का, थर्ड राउंड, फोर्थ राउंड का जो भी है आगे इसका शेड्यूल इसकी वेबसाइट पर पब्लिश हो जाएगा। तो मिलेंगे नई अपडेट के साथ नई जानकारी में, तब तक के लिए जय हिंद।